welding shop ka business कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, मेटल फैब्रिकेशन वर्कशॉप का business कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, इसके बारे में जानेंगे इस वीडियो में दोस्तों। तो अगर दोस्तों आपका इंटरेस्ट welding shop स्टार्ट करने में है तो इसके लिए कितना इन्वेस्टमेंट करना होगा, प्रॉफिट कितना देखने को मिलेगा, जगह कितना लगेगा, किस तरह का जगह आपको चाहिए होगा, कितना जगह चाहिए होगा, कौन सा लाइसेंस आपको लगेगा, सब कुछ जानते हैं इस वीडियो में। दोस्तों सबसे पहली बात तो ये कि ये business, ये काम स्टार्ट करना चाहते हैं आप तो आपको ये काम आना चाहिए। अगर पहले से ये काम आपको आता है तो आप इजीली स्टार्ट कर सकते हैं, या फिर वहीं अगर आपको जो है नहीं आता है ये काम तो पहले आप कहीं से ये काम सीख के लाइक आईटीआई welding में आप कर सकते हैं, या फिर किसी शॉप में आप डेढ़ दो साल तक काम करके इसकी बारीकियों को बारीकियों को, इस काम को अच्छे से समझ सकते हैं, सीख सकते हैं और उसके बाद जो है आप स्टार्ट कर सकते हैं। और वहीं आपके पास तीसरा ऑप्शन ये है कि अगर आप कहते हैं कि भाई आपको सीखना नहीं है, आप ऐसे लोगों को हायर करेंगे जिनको ये काम पहले से आता है, यानी कि स्टाफ रखेंगे जिन्हें ये काम आता है और फिर इस business को स्टार्ट करेंगे, तो आप वो भी कर सकते हैं। तो जैसा आपकी मर्ज़ी, पर मैं ये कहूँगा कि आपको ये काम आना चाहिए तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा इस business में, तो ये ध्यान रखिए, बाकी आपकी मर्ज़ी। दूसरी बात ये आती है कि इस शॉप को, इस दुकान को, इस business को कहाँ पे स्टार्ट किया जा सकता है, लोकेशन कैसा होना चाहिए इस business को स्टार्ट करने के लिए। तो वैसे नॉर्मली जो है आप जो है welding shop जो है आप कहीं पर भी स्टार्ट कर सकते हैं जहाँ पे लोगों का आना जाना हो, भीड़ भाड़ हो, जो जहाँ से आपको लगे कि हाँ लोगों की नज़र में जो है आपकी दुकान आएगी, आपका business आएगा और जिससे आपको ऑर्डर मिलेगा। जब लोगों को ज़रूरत होगा तो लोग आप तक पहुँचेंगे, ऑर्डर देने देंगे, आपकी कमाई होगी। ऐसा लोकेशन होना चाहिए। और स्पेशली अगर देखें तो ऐसा एरिया हो जहां आसपास में नए कॉलोनीज वगैरह बन रहे हैं, नए फ्लैट, नए बिल्डिंग, घर वगैरह जो है बन रहे हैं, ऐसे एरिया हो तो और भी ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि आपको वहां ज़्यादा से ज़्यादा काम मिलेगा। खिड़की दरवाजे बनाने का, ग्रिल वगैरह बनाने का, कई तरह का काम आपको मिलेगा, तो आप ऐसे लोकेशंस पे भी स्टार्ट कर सकते हैं। अब ये भी बात आती है कि स्पेस कितना आपको लगेगा, जगह कितना लगेगा। तो देखिए 200 से 300 स्क्वायर फीट की जगह तो आपको चाहिए ही होगी इस business को स्टार्ट करने के लिए। अब बात करते हैं कुछ बेसिक मशीन जो आपको चाहिए होगा, जिसमें welding मशीन है, ड्रिलर है, मेटल शीट कटर है, फिर छेनी हथौड़ा आदि छोटी बड़ी चीज़ें तो हैं ही। तो इस तरह की जो छोटी बड़ी चीज़ें हैं सारा कुछ मिला के आपको ये सब औज़ार, सारे टूल्स आपको ख़रीदने होंगे, मशीन्स आपको ख़रीदने होंगे। तो इसका एक लिस्ट बनाकर फिर आपको इसकी पूरी ख़रीदारी करनी होगी। उसके बाद बारी आती है, इस काम को अगर आपको करना है तो इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन चाहिए होगा, और वो भी थ्री फेज़ वाला इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन चाहिए होगा, नॉर्मल वाला नहीं।
तो थ्री फेज़ वाला इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन आप जहाँ पे स्टार्ट करना चाहते हैं उस एरिया में आपको बिजली विभाग में जाना होगा, पता करना होगा कि कितना खर्चा होगा इसके लिए, तो ये आपको पता करना होगा। उसके बाद बारी आती है कच्चे माल की। अब इस business को स्टार्ट करने के लिए आपको बेसिक कौन-कौन से कच्चे माल लगते हैं, तो नॉर्मली जो है वो एंगल लगेगा, लोहे की शीट वगैरह लगेगी, पट्टी वगैरह लगेगा, जिससे कि ग्रिल, खिड़की, दरवाजे वगैरह जो है आप बनाएंगे, तो इस तरह का जो कच्चा माल है वो आपको चाहिए होगा। अब बात करते हैं कि लाइसेंस कौन सा लगेगा। तो देखिए जीएसटी नंबर चाहिए, गुमस्ता लाइसेंस चाहिए, ये लाइसेंस जो है वो आपको चाहिए होगा, ये आपको तैयार करना होगा। अब बात करते हैं इन्वेस्टमेंट की, जो कि असली चीज़ है कि कितना लगेगा स्टार्ट करने के लिए। तो कम से कम में अगर आप देखेंगे तो एक लाख से डेढ़ लाख तक का इन्वेस्टमेंट तो आपको करना ही पड़ेगा इस business को स्टार्ट करने के लिए। और वहीं पर अगर प्रॉफिट की बात करें तो ये डिपेंड करेगा कि किस तरह का काम आपको मिल रहा है। जिस तरह का आपको काम मिलेगा उस तरह का आपका पैसा बनेगा। बड़ा काम मिलेगा, बड़ा ऑर्डर मिलेगा तो बड़ा प्रॉफिट, छोटे टाइप का काम मिलेगा तो छोटा प्रॉफिट। फिर भी मान कर अगर चले कि पर डे आप कितना कमा सकते हैं, तो पर डे अगर कम से कम भी देखें तो 2000 से 3000 तक जो है इस business में आप इजीली कमा सकते हैं। तो महीने के आप अच्छा खासा जो है आप इन प्रॉफिट जो है वो प्रॉफिट मार्जिन जो है वो आप देख पाएंगे इस business में। तो एक बहुत ही अच्छा और बहुत ही कम बजट में एक डेढ़ लाख रुपया का जो इन्वेस्टमेंट है वो करके आप इजीली इस business को स्टार्ट कर सकते हैं और अच्छा खासा प्रॉफिट जो है आप देख सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा business ऑप्शन है, अगर आप स्टार्ट करना की सोच रहे हैं, करने चाह रहे हैं तो आप बिल्कुल कर सकते हैं।